हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे ROY vs SMA के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे पुडुचेरी T10 का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की team plus weather news plus investment कैसे करनी है वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और उससे पहले एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे आपको कमेंट में दिया हुआ है टेलीग्राम का। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। तो उससे पहले बात किया जो वेन्यू रहने वाला सेम ग्राउंड है, Cricket association Puducherry CHM ground Puducherry India, जिसमें तक सारे मैचेस होते हैं वह सेम टूर्नामेंट के। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे वेदर रहेगा क्लियर रहेगा, कोई भी चांस नहीं है। बाकी फॉर्मेट के बारे में अगर बात किया जाए दस दस ओवर का रहने वाला है मैच और इन्वेस्टमेंट मीडियम रखना बट ज़्यादा मत करना। बाकी अगर बात की जाए रॉयल्स के बारे में तो रॉयल्स की टीम ने पहला मैच खेला कल, जिसमें उन्होंने 116 रन मारे छः विकेट नुकसान पे, और ये मैच टाई हो गया था, दोनों टीम से इक्वल स्कोर किया था। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर जो रहा था लास्ट मैच में वो ये था, पी लोगेश जो कि पुडुचेरी के लिए स्टेट लेवल पे खेलता है। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो ज़ीरो, ये जो परफॉर्मेंस दी लिखी है मैंने, ये लास्ट सीजन जो बताया था आपको, लास्ट सीजन 2021 में जब ये टूर्नामेंट हुआ था तो ये उसकी परफॉर्मेंस है। बट ध्यान रखना जब 2021 में जो ये टूर्नामेंट थे पुडुचेरी के वो 20-20 ओवर के हुए थे, और जो ये टूर्नामेंट हो रहा है ये 10 ओवर का है। तो डेफिनेटली ध्यान रखना जो स्टैट्स होंगे 20 ओवर के होंगे, और अभी जो टूर्नामेंट है 10 ओवर का है, ध्यान रखना इस चीज़ को। बाकी स्टेट लेवल के रिप्रेजेंट करता है। लास्ट सीजन ये परफॉर्मेंस है जिसमें दो हाफ सेंचुरीज इंक्लूड थी यहाँ पे लोगेश पी की, तो ध्यान रखना अच्छा प्लेयर है जिसमें अगर खेलता तो बड़ी इनिंग खेल सकता है। लास्ट वाले मैच में जो इस सीजन रहा था पहला मैच गया उसमें ग्यारह रन पे आउट हो गया, थोड़ा जल्दी आउट हो गया, बट स्टिल टीम से मिस मत करना और ग्रैंड लीग में जरूर वाइस कैप्टनसी कर सकते हो लोगेश को। बाकी यार रघुपति के बारे में बात किया जो टीम का कैप्टन है और साथ ही टीम के लिए विकेट कीपिंग करते हुए नजर आता है, ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है। लास्ट सीजन लास्ट के पांच मैच उतने अच्छे नहीं रहे थे, बट उससे पहले पांच मैच से पहले एक मैच में खेला था जिसे रघुपति ने 78 स्कोर किया था, और पहले मैच में आते ही कल वाले में इसने 70 रन की एक ब्रिलियंट इनिंग खेली। तो रघुपति एक ऐसा प्लेयर है जो ध्यान रखना बड़ी इनिंग खेल सकता है, और यहाँ पे आपके पास कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick रहने वाला है आज वाले मैच में।
बाकी पी आशीष के बारे में अगर बात की जाए तो पांच मैच में एक सौ इक्यासी रन स्कोर किए थे लास्ट सीजन में टी ट्वेंटी में। अब बहुत लोग आज इग्नोर कर रहे हैं, बट मैं फिर भी लेके जाने वाला हूँ क्योंकि यार जो बेस्ट प्लेयर है वो बेस्ट ही रहेगा। तो लास्ट सीजन भले ही यहाँ पे पी आशीष का अच्छा नहीं गया, अच्छा गया था और पहला मैच अच्छा नहीं गया, स्टिल मैं टीम में लूंगा। पहले वाले मैच में जीरो पे आउट हो गया, बट लास्ट सीजन पाँच मैच एक सौ इक्यासी रन बनाए थे और बढ़िया प्लेयर है। I think मुझे जहाँ तक रिकॉल होता है याद होता है उसमें एक सेंचुरी भी बनाई थी आशीष ने, तो बढ़िया प्लेयर है, ध्यान रख के चलना, इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला और ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी कर सकते हो रिस्क लेके। बाकी पी सुरेंद्रन विकेट कीपिंग में नजर आएगा। विकेट कीपिंग यहाँ पे अगर रघुपति करेगा तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट के लिए रघुपति ही करेगा, तो इसलिए मैं बोलूंगा इस केस में यहाँ पे फिर आप पी सुरेंद्रन को ग्रैंड लीग में ही ट्राई करोगे तो बेटर रहेगा। बट ध्यान रखना लास्ट सीजन एक मैच में सेवेंटी टू रन की एक इनिंग भी खेली थी सुरेंद्रन ने, तो बैटिंग करना अच्छी जानता है, ध्यान रख के चलना, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। एन ठाकुर एन के बारे में बात की जाए तो लास्ट मैच में पांच रन मारे जहां दो ओवर बॉलिंग करी एक विकेट लिया, तो इंपॉर्टेंट रहेगा अपने लिए, दो ओवर पूरे कंप्लीट करे और बैटिंग भी थोड़ी बहुत कर लेता है। पी आर राजन एल के बारे में बात की तो पहले मैच में सिर्फ छः रन मारे, इग्नोर करेंगे। बाकी A R Aravind Raj last season पाँच मैच में सात विकेट निकाले थे लास्ट के मैचेस में, और तीन मैच कल वाले मैच जो पहला मैच था उसमें तीन रन मारे जहां दो ओवर डाले एक विकेट लिया, इंपॉर्टेंट रहेगा ऑलराउंडर में। बट ध्यान रखना ये बैटिंग नहीं करता, भले ही आपको ऑलराउंडर में दिया हुआ है, बॉलिंग से मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एस सबरी के बारे में बात किया तो एस सबरी के बारे में तो यहाँ पे पहले मैच में दो ओवर डाले दो विकेट लिया और बैटिंग से दो रन मारे नेट आउट। बाकी लास्ट सीजन पाँच मैच में इक्कीस रन बनाए दो चार विकेट लिए लास्ट सीजन के लास्ट के पाँच मैचेस में। ध्यान रख के चलना, बैटिंग थोड़ी बहुत कर लेता है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बैटिंग से, पर बॉलिंग से अच्छी बॉलिंग की पहले मैच में। लास्ट सीजन भले ही उतने विकेट नहीं निकाले तो ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हो, बट स्मॉल लीग में लेके जाएंगे। बाकी वी मांगा सत्या सुमंत के बारे में बात किया जाए, पहले मैच में जीरो रन मारे जहां कोई विकेट नहीं मिला। बाकी पी मुरुगन के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे पहले मैच में जीरो रन मारे, वो जीरो विकेट लिए एक ओवर डाल के, तो ध्यान रखना ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। लास्ट सीजन में कुछ अच्छी बॉलिंग नहीं की थी, सिर्फ पाँच बजे दो ही विकेट निकालते लास्ट के कुछ मैचेस में। बाकी पर मैच में क्या परफॉर्मेंस आई थी वो आप ये चेकआउट कर सकते हो यहाँ पे हर मैच की परफॉर्मेंस मुरुगन की। पहले मैच में एस आई चेतन ने दो ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला, बट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि लास्ट सीजन लास्ट के पाँच बजे छः विकेट निकाले तो कैपेबिलिटी इसके पास है। बाकी बेंच में अगर देखा जाए तो यहाँ पे नगर बाबू दो मैच छः रन, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आर सबारी एक मैच एक रन। बाकी इन तीन के स्टैट्स नहीं है। एस कुमरन एस ने पहले मैच में नहीं खेला, चार ओवर लास्ट सीजन में डालते पंद्रह रन में दो विकेट लेते हैं। अनंत जनार्दन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे लिए यहाँ पे टॉप थ्री स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। ग्रैंड लीग में सुरेंद्रन, स्मॉल लीग में आप ठाकुर को ट्राई करना, अरविंद को ट्राई करना और यहाँ पे सबारी के साथ जा सकते हो। बाकी मैं बोलूँगा यहाँ पे आप मुर्गन को ग्रैंड लीग और साई चेतन को आप स्मॉल लीग में ले सकते हो रॉय की टीम से। अब आते हैं स्मैशर्स के बारे में, तो स्मैशर्स की टीम ने पहले मैच में छिहत्तर रन मारे, दो विकेट नुकसान पे और मैच उन्होंने विन कर लिया था।
बाकी है माथवन के बारे में अगर बात किया तो पहले मैच में ओपनिंग करने आया था, जो टीम का कैप्टन था, ध्यान रखना टीम का विकेट कीपर भी रहेगा तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिलेंगे। तो 11 रन पहले मैच में स्कोर किए माथवन ने और चार मैच में इकहत्तर रन स्कोर किए थे लास्ट सीजन के लास्ट चार मैचेस में माथवन ने, तो इंपॉर्टेंट रहेगा विकेट कीपिंग में। मोहित मित्तन ने पहले मैच में चौबीस not out मारे, दो ओवर बॉलिंग करी जहां कोई विकेट नहीं मिला, बट ध्यान रखना लास्ट सीजन यहाँ पे दो हाफ सेंचुरीज मोहित मित्तन ने लगाई थी और साथ ही साथ बॉलिंग भी करता है, बट रेगुलर उतने कई मैचेस में बॉलिंग नहीं की थी, तो इसलिए बैटिंग से एक्सपेक्टेशन रखना बॉलिंग से उतना इंपॉर्टेंट शायद ना रहे, पर वाइस कैप्टन से आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो मोहित मित्तन को, अच्छा बैट्समैन है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है आर आदित्य रेड्डी के बारे में, सात रन मारे, दो ओवर डाले, दो विकेट लिए लास्ट मैच में। बैटिंग से उतना अच्छा नहीं रहा पर बॉलिंग से दो ओवर में दो विकेट लिए, साथ ही फर्स्ट डाउन बैटिंग कर रहा है, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। अभिलाष कुलकर्णी ने बीस not out मारे। बाकी अक्षय जैन ने दो ओवर में दो विकेट लिए, बाकी लास्ट सीजन पाँच के मैच में चार विकेट लिए थे। गजेंद्र तनवर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ना ही पी सुनील कुमार, बाकी इन्होंने कोई परफॉर्मेंस नहीं करी, ना ही कोई पास्ट के स्टैट्स इन दोनों के अवेलेबल है। ऋषि राउत के बारे में बात किया तो ये जो स्टैट्स है वो है क्लब लेवल की, ध्यान रख के चलना, क्लब लेवल की परफॉर्मेंस को हम इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते क्योंकि वो एक छोटा लेवल होता है। एक ओवर बॉलिंग की थी लास्ट मैच में जहाँ कोई विकेट नहीं मिला, राकेश राकेश वर्मा ने खेला था बट ना बैटिंग आई ना बॉलिंग आई, राजेश वर्मा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। बाकी है मोहम्मद शफीकुद्दीन को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, पहले मैच में दो ओवर बॉलिंग करी जहाँ कोई विकेट नहीं मिला। बाकी विजय राजा राम को ऑलराउंडर में बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं बट आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है स्पेशल ग्रैंड लीग में। रीजन क्या है, लास्ट सीजन लास्ट के पांच मैच में आठ विकेट निकाले थे, बैटिंग से तेरह रन मारे थे। तो पहले लास्ट मैच में एक ओवर डाला जहां कोई विकेट नहीं मिला। बाकी बेंच में अगर देखोगे तो ये दो को इग्नोर करेंगे। बाकी एस अश्वत्थ के बारे में अगर बात की जाए तो ये परफॉर्मेंस सही थी जिसको आप टीम में कंसिडर कर सकते हो अगर खेलता है। बाकी एक बड़ा प्लेयर है, इसका नाम है कार्तिक बी नायर, अगर ये प्लेइंग इलेवन में आए तो शायद मिस मत करना क्योंकि स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करने वाला प्लेयर और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक बन सकता है। लास्ट सीजन पांच मैच में तैंतीस रन बनाए थे, सात विकेट लेता है, हर मैच में देख सकते हो अपने ओवर कंप्लीट करता है, थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। बाकी विघ्नेश के जो स्टैट्स है क्लब लेवल के, अब इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरी नजरें रहेंगी यहाँ पे माथवन पे, मित्तन पे, रेड्डी पे, बिलास को ट्राई कर सकते हो, अक्षय को। बाकी बॉलिंग में मैं राजा राम और शफीकुद्दीन पे ही थोड़ा फोकस रखूंगा। फिलहाल आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ, यहाँ पे तीन ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ। आप सेम टीम को किसी भी अदर ऐप में लगा सकते हो। आ, कुछ रीजंस की वजह से हम कई ऐप्स को वीडियोस में शो नहीं कर सकते, इसलिए जो आपको इस ऐप की टीम दूंगा आप सेम टीम को किसी भी ऐप में लगा सकते हो। बट हम लास्ट दो साल से इस ऐप में खेल रहे हो, रेगुलर विन किया हमने अच्छा खासा, आप भी इस ऐप में खेल के अच्छा विन करना चाहते हो आप भी इस ऐप में खेल सकते हो। तो इस ऐप का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जब टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन करोगे, और रेफर कोड रहेगा हमारा doctor D O C T O R. Refer code doctor डालते हैं आपको एक तो बोनस मिल जाएगा साइन अप करते हुए, और दूसरा ये है कि फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम इस ऐप में आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, आपको सोल्यूशन हो जाएगा विद इन सेकंड।
तो ध्यान रख के चलना। तो मैं बोलूँगा कि आप इंस्टाग्राम पे मैसेज और रेफर कोड यूज़ कर लेना साइन अप करते हुए। बाकी स्मॉल लीग की टीम जो रहेगी वो ये रहेगी, इसमें एक आधा चेंज आप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे माथवन को लिया, आप यहाँ पे सुरेंद्रन को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, ठीक है। बाकी मैंने लिया मित्तन को, रघुपति को, लोकेश पी को और पी आशीष को। कुलकर्णी को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे है फिलहाल और कोई इतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। बाकी मैं जा रहा हूँ यहाँ पे अरविंद राज ए के साथ, रेड्डी के साथ और यहाँ पे गया मैं साबारी के साथ। अगर यहाँ पे कार्तिक बी नायर आएगा तो कार्तिक बी नायर को ले सकते हो और यहाँ पे अश्वत्थ को भी ट्राई कर सकते हो, बट कार्तिक बी नायर सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा फिर ऑलराउंडर में, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छी कर लेता है। बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। बाकी लास्ट मैच के अकॉर्डिंग मैंने लिया अक्षय जैन को लिया, यहाँ पे मैंने ठाकुर को लिया, यहाँ पे मैंने साई चेतन को। आप साई चेतन की जगह यहाँ पे राउत या फिर आप जा सकते हो मुरुगन के साथ, ध्यान रखना, बट मैं साई चेतन के साथ जा रहा हूँ क्योंकि पास्ट का रिकॉर्ड भी अच्छा है। कैप्टन से मैं थोड़ा मैं यहाँ पे जा रहा हूँ रघुपति वाइस कैप्टनसी में, या तो रेड्डी या तो मैं रेड्डी को लूँगा या तो मित्तन में से किसी एक को ट्राई करूँगा, पर कैप्टन से मेरा रघुपति ही रहेगा। और आप थोड़ा डिफरेंट जाना चाहते हो तो यहाँ पे आप अरविंद राज के साथ भी जा सकते हो और आप लोकेश पी को भी ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम वन ये रहेगी, और ग्रैंड लीग की टीम टू जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए जो ग्रैंड लीग की टीम टू रह सकती है, तो ग्रैंड लीग की टीम टू आपके लिए जो रहेगी वो ये रहेगी। और ग्रैंड लीग की टीम थ्री के बारे में अगर बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम थ्री ये रहेगी। बाकी small league plus grand league की फाइनल जो टीम होगी मैं वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करो। तो मिलता है फाइनल का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।